जैहिन दोस्तों CRPA Paramedical भरती 2020 के रिटन एक्जामिनेशन को लेकर काफी ज़्यादा इंतजार हो रहा है और ऐसे में बहुत सारे ब्यारती काफी ज़्यादा कमेंट्स कर रहे थे कि सर CRPA Paramedical के बारे में भी कुछ इंफोरमेशन लाओ तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी के लिए एक और अपडेट लेकर आए क्योंकि 2021 में भी आपका रिटन एक्जामिनेशन नहीं होआ है तो अब 2022 में कब तक होगा आखिर क्यों फिर इसे डिले किया गया क्योंकि जनौरी में आपका जनौरी 5 तक आपका दिसंबर लाश्ट और जनौरी 5 तक आपका एक्जामिनेशन होना था लेकिर फिर से उसे डिले कर दिया गया आखिर लगातार क्यों उसे पोस्पोंड किया जा रहा है क्यों उसे डिले किया जा रहा है तो इसको लेकर एक और अपडेट आप सभी के लिए आई है CR पे पेरा मेडिकल भरती को लेकर तो दोस्तो वीडियो आपके लिए काफी ज़्यादा मेटपन साबित रहने वाला वीडियो के अंतक आप जरूर बने रीजिएगा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक और एक सेर जरूर कर दे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को आप जरूर कर ले तो चलो दोस्तो देखते सारी जानकारी तो दोस्तो C.R.P. para medical staff का है जो written examination है उसकी काफी ज़्यादा इंतजार और सबसे बहले बात करते हैं की काफी ज़्यादा बैरते हुए comments आरे की सा written examination क्या written examination के मातर पांच या 6 तिन पहले ही जो admit card जारी होगा है या admit card कापी सम कम से कम एक महीने पहले आपके admit card भी आना सुरू हो जाएगा क्योंकि दीरे-दीरे सभी candidate को यहां पर भेजा जाएगा और सबसे पहले SI, ASI और head costable का examination होना है उसके बाद में बाकी की पोश्टों का आपका return examination होना है और यहां पर बात करें तो offline क्या सभी physical pit है उन सभी का offline admit card आप आएगा तो मैं आप सभी को बता देता हूँ admit card आपका offline आएगा लेकिन physical की तरह है physical हुआ था आपका उस समय भी दोस्तो online list जारी की गई थी तो इस बार भी आपकी online list भी जारी होगी मतलब जिन candidate का किसी कारणस उनका admit card घर पे नहीं पहुँच पाता है तो उनका online list मे भी अपना नाम अपनी date और अपना center का नाम देके exam देने जा सकता है दोस्तो यहाँ पर इस recruitment के तरह था आपके 789 के लगबग आपकी vacancy थी जो की group B और C की थी और इसका जो पहला stage पहला stage complete हो चुका है मतलब physical efficiency test और physical standard test आपके complete हो चुका है second stage है आप जो candidate physical qualify कर लिए उनका return examination इसमें होना है और return के बाद में आपका stage 3 में आपका trade test होगा screening documentation होगा और stage 4 में आपका medical होने वाला है तो second stage है उसका काफी ज़्यादा इंतजार हो रहा है और SME मैं आप सभी को बता देता हूँ CRPF की तरफ से departmental जो head constable LDC जिसे बोलते हैं जिसका एक recruitment आया था और मैंने आपको पहले बताया था कि पहले head constable LDC का exam करवाया जाएगा और दोस्तों ये LDC का exam केवल departmental candidate ही दे पाते हैं जिनकी service 5 साल हो जाती है और चो CRPF में constable tradesmen के पदों पर भरती होते हैं वो directly 5 साल बाद में head constable LDC का exam देके directly हावलदार के ही post पर वो जाते हैं तो दोस्तों उन जो paramedical की भरती है उसका process है उसे शुरू किया जाएगा लेकिन दोस्तों सुनने में आ रहा है कि जो LDC आपका जो LDC का जो होने वाला था head constable का return examination उसे postpone कर दिया गया और यही कारण है और यही कारण है कि दोस्तों आपका भी examination कुछ समय के लिए आगे चला गया नई तो द दोस्तों अभी कोई update नहीं आई है LDC का जैसे examination complete हो जाएगा उसके बाद में CRP paramedical का भी return examination करवा जाएगा आप अच्छी त्यारी कीजिएगा क्योंकि आपके सामने कापी ज़्यादा समय आपके पास बच चुका है और return examination का अगर आपने भी तक syllabus नहीं देखा है तो description box में लिंक दे दूगा जहां जाके आप पुरा syllabus भी देख सकते हैं तो दोस्तों यह थी एक चोटी सी जानकारी जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को एक like और एक share जरूर कर दे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को आप जरूर subscribe कर ले तो दोस्तों शुटों में इतना ही मि करण वास में तब तक के लिए जाए तो दोस्तों में तब तक के लिए जाए तो